चलिए आज हम बनाते हैं आम का एक अनोखा अचार। ये अचार बहुत ही स्वादिष्ट बनता है, आपको ये अचार बहुत पसंद आएगा। आप इस अचार को ज़रूर बनाकर देखिए। इस वीडियो के अंत में मैं अचार को स्टोर करने के सारे टिप्स भी आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। तो चलिए बनाते हैं आम का चटपटा अचार। नमस्कार, NishaMadhurima Recipes में आप सभी का स्वागत है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारे आने वाले नए वीडियो की जानकारी तुरंत पाने के लिए बेल के बटन को भी दबा दीजिए। अचार बनाने के लिए हमने यहाँ आधा किलो कच्ची कैरी ले ली है। इन्हें अच्छे से धोकर पोंछ कर रख लिया है। अचार बनाने के लिए अभी हमें कैरियों को काट लेना है। आपको जैसे पसंद हो उस तरह से आप कैरियाँ काट सकते हैं। मैंने इस तरह से लंबाई में कैरियाँ काट कर तैयार कर ली है और इनकी गुठली हटा दी है। अगर आपको गुठली के साथ अचार बनाना पसंद हो तो आप गुठली के साथ भी अचार बना सकते हैं। कैरी के टुकड़ों में अभी हम 25 ग्राम नमक डालेंगे, क्योंकि हम आधा किलो कैरी से ही अचार बना रहे हैं। इसमें एक चौथाई छोटी चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, इसे अच्छे से मिला देंगे। कैरियों को मिलाने के लिए हमेशा स्पैचुला या चम्मच का ही यूज़ कीजिए, हाथों से इसे बिल्कुल नहीं मिलाना है। या फिर आप चाहे तो इस तरह से टॉस करके भी मिला सकते हैं। हमने कैरियों पर नमक और हल्दी अच्छे से कोट कर दिया है। अभी हम इसे ढक देंगे और ढककर रात भर के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। हमें इस पर इस तरह से जाली रखना है या फिर कोई पतला कपड़ा बांधकर आप रख सकते हैं, लेकिन ढक्कन इस पर नहीं रखना है। 10-12 घंटे के बाद अगली सुबह हम इसका ढक्कन खोलेंगे। देखिए इसमें हल्दी और नमक का पानी निकल आया है। अभी हम इन कैरी के टुकड़े को एक बड़ी सी थाली पर इस तरह से पतला पतला फैला देंगे। हम इसे दो घंटों के लिए धूप में रख देंगे। अगर धूप ना हो तो आप दो घंटे पंखे के नीचे इसे सुखा लीजिए। हमें सिर्फ इसकी नमी को दूर करना है, इन्हें बहुत ज़्यादा नहीं सुखाना है। आम के टुकड़ों में हल्दी और नमक का ये जो पानी निकल आया है इसे हमें अचार में नहीं डालना है। आप चाहे तो इसे किसी सब्ज़ी में या पराठे बनाने के लिए यूज़ कर सकते हैं। अचार बनाने के लिए हमने यहाँ कुछ मसाले ले लिए हैं। दो बड़े चम्मच सौंफ ले ली है, एक बड़ा चम्मच ज़ीरा लिया है, दो बड़े चम्मच सरसों की दाल ले ली है। ये पीली सरसों की दाल है, इसकी जगह आप काली सरसों भी ले सकते हैं।
7-8 काली मिर्च ले ली है, काली मिर्च की जगह आप लौंग भी ले सकते हैं।
एक छोटा चम्मच अजवाइन लिया है, एक छोटा चम्मच मेथी दाना ले लिया है, चार हमने सूखी हुई लाल मिर्च ले ली है। अभी हम इन सारे मसालों को भून कर तैयार कर लेंगे। सारे मसालों को हम एक कढ़ाई में डालेंगे। गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम रखेंगे और इन मसालों को थोड़ा सा भून लेंगे। हमें मसालों को बहुत ज़्यादा क्रिस्पी नहीं बनाना है, सिर्फ इनकी नमी को दूर करना है। वैसे भी गर्मी के दिनों में मसाले बहुत जल्दी सिक कर तैयार हो जाते हैं। हम इन्हें केवल दो मिनट के लिए भूनेंगे।
अचार में जब भी हमें मसाले डालना होता है, मसालों को भूनकर उनकी नमी को दूर करके ही डालना होता है। इससे हमारा अचार बहुत अच्छा बनता है और अचार की शेल्फ लाइफ भी बढ़ती है। दो मिनट पूरे हो चुके हैं, मसाले अच्छे से भुन चुके हैं, बहुत अच्छी खुशबू आने लगी है। अभी हम गैस बंद कर देंगे और इन्हें एक प्लेट में निकाल लेंगे और ठंडा होने के लिए रख देंगे। चलिए अभी हम अचार के लिए तेल गरम कर लेते हैं। हमने यहाँ आधा कप मूंगफली का तेल लिया है। वैसे तो मैं अचार सरसों के तेल में ही बनाती हूँ, लेकिन बहुत लोगों ने मुझसे डिमांड की है कि मैं मूंगफली के तेल में भी अचार बनाकर दिखाऊँ। अगर आपको सरसों का तेल पसंद है तो आप सरसों के तेल में इस अचार को बनाइए, या फिर आपको जो तेल पसंद है आप उसमें अचार बना सकते हैं। अभी हम इस तेल को थोड़ा गर्म कर लेंगे। हमें तेल को उबालना नहीं है, सिर्फ तेल को एक भाप आने तक गर्म करना है। हम चाहे कोई भी तेल अचार में डालें, कच्चा तेल हमें नहीं डालना है। हमेशा तेल को गर्म करके ठंडा करके ही अचार में डालना है। देखिए तेल गर्म हो चुका है, इसमें भाप आने लगी है। हमें इसे इतना ही गर्म करना है, उबालना नहीं है। अभी हम गैस बंद कर देंगे और तेल को थोड़ा गुनगुना होने के लिए छोड़ देंगे। आप सोच रहे होंगे कि मैंने इसे पूरी तरह से ठंडा होने के लिए क्यों नहीं रखा है। इसका कारण मैं आगे वीडियो में आपको बताने वाली हूँ। मसाले अच्छे से ठंडे हो चुके हैं। अभी हम इन्हें थोड़ा दरदरा पीस लेंगे। देखिए हमने इस तरह से मसालों को थोड़ा दरदरा पीस लिया है। आप चाहे तो इसे सिलबट्टे पर या फिर ओखली में भी थोड़ा सा दरदरा कूट सकते हैं। तेल अभी थोड़ा गुनगुना हो चुका है। इसमें अभी हम आधा छोटा चम्मच हींग डालेंगे। इसे अच्छे से मिला देंगे। अगर हम गरम तेल में हींग डालते हैं तो इससे हींग जलने का डर रहता है। अभी हम इस तेल को पूरी तरह से ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। दो घंटे धूप में रखने के बाद आम के टुकड़े अच्छे से मॉइस्चर फ्री हो चुके हैं। चलिए अभी हम अचार बनाना शुरू करते हैं। हमने अभी जो मसाला पीस कर रखा है वो मसाला इसमें डाल देंगे। एक बड़ा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, क्योंकि हमने सूखी लाल मिर्च भी डाली है। इसी अंदाज से हमें लाल मिर्ची पाउडर डालना है। एक चौथाई छोटी चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे। हल्दी पाउडर हमने पहले भी डाली है, इसलिए हमें यहाँ थोड़ा कम हल्दी पाउडर डालना है। अभी आप ध्यान से देखिए, इसमें अभी हमें 50 ग्राम नमक डालना है। आप चाहे तो सेंधा नमक से भी इस अचार को बना सकते हैं।
एक छोटा चम्मच चीनी डालेंगे। चीनी की जगह आप गुड़ भी डाल सकते हैं। इससे अचार का टेस्ट बहुत अच्छा आता है।
अभी हम इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिला देंगे। जब भी हम आम का अचार बनाते हैं तो हमें इसमें नमक की मात्रा एकदम सही डालनी होती है, क्योंकि नमक हमारे अचार में प्रिजर्वेटिव का काम करता है। अगर नमक कम हो जाता है तो इससे भी अचार ख़राब होने का डर बना रहता है। अभी हमने इसे अच्छे से मिला दिया है। इसके ऊपर फिर से हम ये दूध वाली जो जाली है इसे ढकेंगे और इसे दो घंटों के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे, ताकि हमने इसमें जो मसाले डाले हैं वो घुलना शुरू हो जाए। दो घंटे पूरे हो चुके हैं, हम इसका ढक्कन हटाएंगे। देखिए अभी ये मसाले आम के टुकड़ों पर अच्छे से कोट हो चुके हैं और इनका कलर भी अभी चेंज हो चुका है। इनमें थोड़ी सी नमी लग रही है।
देखिए ये मसाले अभी थोड़ा घुलना शुरू हो गए हैं। इसी समय हम इसमें तेल डालेंगे। हमने तेल अच्छे से गर्म करके ठंडा करके रख दिया है। इसे अच्छे से मिला देंगे। अचार तो अभी बनना शुरू ही है, लेकिन इसकी खुशबू इतनी अच्छी आ रही है कि इसे खाने का मन कर रहा है। हमने इसे अच्छे से मिला दिया है। इसे अभी हम ढक देंगे और ढककर 10 से 12 घंटों के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। जैसे जैसे ये अचार घुलेगा इसका स्वाद और बढ़ता जाएगा और ये आम के टुकड़े सारे मसालों के टेस्ट अच्छे से एब्जॉर्ब कर लेंगे। 10 से 12 घंटे पूरे हो चुके हैं। अभी आप देख सकते हैं अचार का कलर कितना प्यारा आया है और ये जो हमने इसमें तेल डाला है ये तेल भी अच्छे से ऊपर आ चुका है। आम के टुकड़े भी थोड़े सॉफ्ट लग रहे हैं। आप अभी इस अचार को खाना शुरू कर सकते हैं। चलिए इस स्वादिष्ट अचार को सर्विंग बाउल में निकाल लेते हैं। आप इस अचार को रोटी, पराठा या किसी भी स्नैक्स के साथ खा सकते हैं। आप इस अचार की अगर अच्छे से देखभाल करते हैं तो आप इसे पूरे एक से दो सालों के लिए स्टोर करके रख सकते हैं। अचार तो बन गए हैं। अभी अचार को स्टोर कैसे करना है इसके बारे में बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। आप इस वीडियो पर अंत तक बने रहिए ताकि आपसे कोई भी महत्वपूर्ण जानकारी छूट ना पाए। अचार स्टोर करने के लिए हमेशा कोई भी एयर टाइट कंटेनर यूज़ करना चाहिए। कांच या सिरेमिक का कंटेनर सबसे बेस्ट होता है। मैंने यहाँ एक कांच का कंटेनर ले लिया है। इसे अच्छे से धोकर, पोंछकर, धूप में रखकर उसके बाद थोड़ा ठंडा करके फिर अभी हम इसमें अचार भरेंगे। अचार भरते समय हमें इस बात का ध्यान रखना है कि अचार को हमें पूरा गर्दन तक नहीं भरना है। थोड़ी सी जगह इसमें हमेशा बनाकर रखनी है ताकि इसमें जो भी तेल ऊपर आता है वो तेल के लिए हमें जगह रखनी होती है। अचार के कंटेनर को हमेशा टिश्यू पेपर से या फिर किसी भी साफ़ कपड़े से पोंछते रहे ताकि ये गर्दन में जो मसाला लग जाता है, अगर ये ऐसे ही लगा रहेगा तो इसमें फंगस लगकर अचार ख़राब होने का डर बना रहता है। अचार निकालने के लिए हमेशा सूखे और साफ़ चम्मच का ही यूज़ कीजिए। इससे अचार में नमी नहीं होती है और अचार अच्छा रहता है। अचार के कंटेनर को हमेशा सूखी और साफ़ जगह पर ही रखना चाहिए। अचार को हमेशा तेल में डुबा कर रखना चाहिए। अगर अचार में से तेल ख़त्म हो जाता है तो थोड़ा सा तेल फिर से गर्म करके पूरी तरह से ठंडा करके अचार में मिला दीजिए और अचार को तेल में डुबा कर रखिए। इससे आपका अचार सालों साल अच्छा रहेगा। ये सारी बहुत ही छोटी छोटी बातें होती हैं, लेकिन अगर आप इन सारी बातों का पालन करते हैं तो आपके हाथों से बना हुआ अचार भी कभी ख़राब नहीं होगा, सालों साल अच्छा रहेगा। अगर आपको आज की हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ इस यूज़फुल वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिए। इसी तरह से और भी मज़ेदार रेसिपीज़ देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारे आने वाले नए वीडियो की जानकारी तुरंत पाने के लिए बेल के बटन को भी दबा दीजिए। आप हमें फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर और शेयर चैट पर भी फॉलो कर सकते हैं। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई और मज़ेदार रेसिपी के साथ। तब तक के लिए नमस्ते।